हनुमानताल थाना अंतर्गत मक्का नगर गली नंबर छः में बुधवार की देर रात दो युवकों ने सत्रह वर्षीय अहरुद्दीन नामक किशोर पर चाकू से प्राणघातक हमला कर उसकी हत्या कर दी। चाकूबाजी की घटना के बाद परिजन उसे लहूलुहान हालत में इलाज के लिए अस्पताल लेकर पहुँचे थे, लेकिन अधिक खून बह जाने के कारण देर रात इलाज के दौरान अहरुद्दीन की मौत हो गई। घटना की जानकारी लगते ही पुलिस अधिकारी घटनास्थल और फिर अस्पताल पहुँचे। मृतक के परिजनों ने पुलिस को जानकारी देते हुए बताया कि उनका बेटा अहरुद्दीन घर से बाहर निकलकर खड़ा था, तभी पड़ोस का रहने वाला शहाबुद्दीन उससे विवाद करने लगा और फिर उसके बाद उसने कुछ और लड़कों को बुलाकर उस पर चाकू से हमला कर दिया। घटना के बाद परिजन उसे अस्पताल ले आए, जहाँ इलाज के दौरान उसने दम तोड़ दिया।
मक्का नगर छः नंबर गली मेरा बेटा बाहर रोज़ा खोल के बाहर जाके खड़ा था गाड़ी पे। ये निकल के आया कहता काय भी कैसा खड़ा है? तो उन्हें बोल ये सदाब जिसने मारा चाकू वो कहता है कि कैसे आके खड़े हो?
कौन लाया था?
तो उन्होंने बोला खड़े हैं ऐसे ही। बस इतना ही बात हुई और इनने अंदर आ गया हमारा बेटा। फिर इसने और लड़कों को बुला के और चाकू से मारा इतना मारा कि मेरे बेटे ने दम तोड़ दिया।
कहाँ कहाँ चाकू मारा?
अठारह साल का है सर।
क्या काम करता है?
कुछ नहीं सर इसी साल दसवीं क्लास में पास किया है बस उसने।
देर रात मृतक के परिजन एफआईआर दर्ज कराने थाने पहुँचे थे। पुलिस अधिकारियों ने जानकारी देते हुए बताया कि प्रारंभिक जांच में दो युवकों के नाम सामने आए हैं। बताया जाता है कि हमला करने वाले युवकों की मृतक और उसके परिवार से पुरानी रंजिश थी। पुलिस ने एफआईआर दर्ज कर मामले की जांच शुरू कर दी है।
कल थाना हनुमानताल क्षेत्र में एक नाबालिग की दो व्यक्तियों सादाब और नौसाद मंसूरी ने पुराने रंजिश को लेकर उसकी हत्या कर दी थी। इन दोनों को हिरासत में ले लिया गया है और इनसे पूछताछ की जा रही है और थाना हनुमानताल में हत्या का अपराध पंजीबद्ध कर लिया गया है और मामले में अभी विवेचना की जा रही है। इनके बीच कुछ पुरानी रंजिश की बात को लेकर विवाद होना पाया गया है। ये घर के सामने बैठा हुआ था तो दोनों आरोपी आकर इसके साथ इस तरह की घटना किए हैं।
पुलिस ने देर रात घटना को अंजाम देने वाले युवकों को हिरासत में लेकर पूछताछ शुरू कर दी है। घटना की जांच की जा रही है।